नमस्कार, मैं डॉक्टर .Jhanak Saklecha. हम सब जानते हैं कि Coronavirus हमारे देश में तेज़ी से फैल रहा है। कुछ लोगों में माइल्ड सिम्टम्स देखे जा रहे हैं, कुछ में सीवियर और कुछ केसेस तो एसिम्टोमेटिक ही हैं, मतलब कोई भी सिम्टम नहीं है पर वो कोविड पॉजिटिव है। धीरे-धीरे सरकार ने भी सब चीज़ें ओपन कर दी हैं। ऐसे में हम कैसे इस वायरस से बच सकते हैं? Coronavirus से बचने के तीन तरीके हैं। फर्स्ट, वियरिंग मास्क, जो शायद आप सभी कर रहे होंगे। Second, social distancing and washing your hands properly. And third, boosting up your immunity system. तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे उन immunity boosting foods के बारे में जो winter में इजीली अवेलेबल हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टॉप फाइव winter फ्रूट्स के बारे में जो immunity के लिए बहुत अच्छे हैं। First, oranges. Oranges is one of the most common winter fruit in India. Oranges vitamin C का बहुत अच्छा सोर्स है और विटामिन सी हमारे immunity सिस्टम के लिए बहुत एसेंशियल है। ऑरेंजेस में vitamin A, vitamin B nine, copper इनकी भी अच्छी मात्रा पाई जाती है। सेकेंड फ्रूट है गुआवा। गुआवा आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है वो इसका सेवन ज़रूर करें। गुआवा में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टी होती हैं, साथ ही इसमें फाइबर की भी अच्छी अच्छी मात्रा पाई जाती है। थर्ड फ्रूट है ग्रेप्स। अंगूर में विटामिन ए, विटामिन के और विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए ग्रेप्स को आपको आपकी डाइट में ऐड करना ही चाहिए। फोर्थ फ्रूट है apple. An apple a day keeps a doctor away. Apple में vitamin A, calcium, fibre, iron, potassium और भी कई विटामिन एंड मिनरल्स पाए जाते हैं जो हमारी immunity को बूस्ट करते हैं, साथ ही बोन्स के लिए भी बहुत हेल्पफुल हैं। लास्ट फ्रूट है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ ही ये हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें vitamin A, vitamin C, fibre, calcium, potassium, phosphorus, magnesium ये सभी बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। ये थे वो पांच फ्रूट जो winter में इजीली अवेलेबल हैं और आपको लेना ही चाहिए। चलिए अब जानते हैं winter immunity boosting veggies के बारे में। फर्स्ट है स्पिनच।
पालक। पालक में कैल्शियम, आयरन, विटामिन ए ये सब अधिक मात्रा में पाया जाता है। पालक न सिर्फ आइज़ के लिए अच्छा है बल्कि इम्यूनिटी बूस्टअप करने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। सेकंड है कैरेट, गाजर। गाजर में विटामिन ए के साथ बीटा कैरेटिन भी पाया जाता है जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। कैरेट में potassium, vitamin A, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, phosphorus ये सब भी पाया जाता है। थर्ड है broccoli. Broccoli is full of vitamin C, vitamin A and E जो इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छे हैं। Broccoli is high in fibre and antioxidant, इसलिए ब्रोकली को भी आप अपनी डाइट में ऐड कीजिए। फोर्थ है जिंजर यानी अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, साथ ही ये कफ कोल्ड को प्रिवेंट करने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। फिफ्थ है गार्लिक। गार्लिक हमारे फूड को टेस्टी बनाने के साथ ही मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी कंटेन करता है। गार्लिक एक बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। इनके अलावा योगर्ट यानी दही, dry fruits like almonds, walnut, cashew ये सब भी आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो egg, cooked meat, sea food ये सब भी ऐड कर सकते हैं। ये प्रोटीन के बहुत अच्छे सोर्स हैं, साथ ही विटामिन ए, जिंक और भी कई विटामिन एंड मिनरल्स के अच्छे सोर्स हैं। ये थे कुछ immunity boosting foods जो winter में इजीली अवेलेबल हैं, पर याद रखिए इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको कुछ और चीज़ों का भी ख्याल रखना है, जैसे आपको एक हेल्दी वेट मेंटेन करके चलना है, आपको नींद प्रॉपर लेनी है, आपको अल्कोहल और स्मोकिंग को अवॉइड करना है, डेली एक्सरसाइज और योगा करना है और इसके अलावा आपको स्ट्रेस को बिल्कुल अवॉइड करना है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, be healthy and safe. Thank you so much.